जब भी हम क्लासेस में कुछ एक्सप्लेन करते हैं या फिर कोई प्रेजेंटेशन देते हैं, उस टाइम हमें ज़रूरत होती है एक हाइलाइटर की, जिसकी हेल्प से हम चीज़ों को एक्सप्लेन कर सकते हैं या फिर कोई एक पर्टिकुलर पॉइंट है उसे हम हाईलाइट कर सकते हैं। उस केस में आप इस तरीके का mouse highlighter यूज़ कर सकते हैं अपने पॉइंट्स को एक्सप्लेन करने के लिए, चीज़ों को हाईलाइट करने के लिए। और ये जो mouse pointer है ये सिर्फ एक ग्राफिक इमेज है जिसे आपको क्रिएट करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इंटरनेट पे ऐसी बहुत सारी ग्राफिक इमेजेस अवेलेबल हैं जिन्हें आप फ्री में यूज़ कर सकते हैं। Hello everyone, this is Nidhi और आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कैसे आप इस तरीके के mouse pointer हाईलाइटर्स को डाउनलोड कर सकते हैं और यूज़ कर सकते हैं अपने प्रेजेंटेशंस के लिए, क्लासेस के लिए। इस तरह के पॉइंटर हाईलाइटर्स को सर्च करने के लिए हमें जाना होगा r w designer dot com पर, which is real world cursor editor. यहाँ पर आप जाएंगे गैलरी वाले ऑप्शन में, जहाँ पर आपको कुछ एक कर्सर की इमेजेस देखने को मिलेंगी। आप चाहे तो इसमें से सिलेक्ट कर सकते हैं या फिर अपना कस्टम कर्सर भी डिज़ाइन कर सकते हैं। और यदि हमको जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग highlight कर्सर्स हैं वो यूज़ करना है तो जो सर्च आइकन है यहाँ पर आपको टाइप करना होगा cursor highlight and select search. तो यहाँ नीचे आपको बहुत सारे highlight cursor वाले ऑप्शंस मिल जाएंगे। अगर आपको माउस के अराउंड सिर्फ एक सर्कल चाहिए तो ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं, या फिर जो कॉम्बिनेशन यहाँ पर गिवन है आप इनमें से भी सिलेक्ट कर सकते हैं। अब यहाँ हम क्या करेंगे, ऑर्डर बाय में इसको हम डाउनलोड्स वाला ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे और जो मोस्ट पॉपुलर डाउनलोड्स हैं वो यहाँ पर आ जाते हैं। तो यहाँ से आप कोई भी ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं। Let's select this one, highlight cursor dot C O R, और ये जो फाइल है इसको हमें यहाँ से डाउनलोड कर लेना है। अब ये जो highlight cursor है इसको हमने डेस्कटॉप पर ही सेव कर लिया है। इसके बाद हमको क्या करना है, नीचे टास्क बार में जो सर्च वाला ऑप्शन है इधर पर आप टाइप करेंगे माउस सेटिंग्स, इसे आप ओपन अप करिए और यहाँ पर जो एडिशनल माउस ऑप्शंस हैं इनको आपको सिलेक्ट करना है। अब इसमें माउस प्रॉपर्टीज़ के अंडर आपको पॉइंटर वाला ऑप्शन है उसको सिलेक्ट करना है। तो आप यहाँ पर देखेंगे बहुत सारे माउस पॉइंटर्स के ऑप्शन यहाँ पर अवेलेबल हैं। इनमें से भी आप चाहें तो कोई भी सिलेक्ट कर सकते हैं। और इन केस जो अभी हमने कर्सर highlight डाउनलोड किया है उसे यहाँ पर लेकर आना है तो हम जाएंगे ब्राउज ऑप्शन में और जहाँ भी जिस भी फोल्डर में हमने अपने इस फाइल को डाउनलोड किया है उसको सिलेक्ट करेंगे और जो highlight cursor वाला ऑप्शन है इसको हम ओपन अप करेंगे। इसके बाद you have to select apply. तो आप देख सकते हैं जो highlight cursor हमने डाउनलोड किया था वो यहाँ पर आ गया है, जिसे हम यूज़ कर सकते हैं कोई भी चीज़ को हाईलाइट करके बताने के लिए, पिन पॉइंट करने के लिए। और इन केस आपको ये वाला कर्सर यूज़ नहीं करना है, जो डिफ़ॉल्ट कर्सर है वही आप यूज़ करना चाहते हैं, तो आपको बस सेलेक्ट करना होगा यूज़ डिफ़ॉल्ट और अप्लाई। इसके बाद जो आपका पुराना पॉइंटर था वो यहाँ पर आ जाएगा। अब जब माउस प्रॉपर्टीज़ की बात चल ही रही है तो मैं कुछ एक सेटिंग्स मैं आपको और यहाँ पर बता देती हूँ। जैसे कि जब भी आप किसी ऑनलाइन वाइट बोर्ड पर Pen tablet की हेल्प से लिखते हैं, उस टाइम जब भी आपका पेन ऑप्शन सिलेक्टेड होता है तो पता नहीं चलता कि आपका पेन है कहाँ पर, जो आपका पॉइंटर है वो कहाँ पर है।
उस केस में आपको क्या करना है, जो पॉइंटर ऑप्शन है इसको आप ओपन अप करिए और यहाँ पर जो लास्ट ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा है show location of pointer when I press the control key, इसको आपको चेक कर लेना है। इसका मतलब ये होगा जब भी आपको लगे कि आपका जो पॉइंटर है वो दिख नहीं रहा, मिल नहीं रहा है, तो जब भी आप कंट्रोल की प्रेस करेंगे तो आप इस तरीके का सर्कल वहाँ पर देखने को मिल जाएगा और फिर वहाँ से आप आगे कंटिन्यू कर सकते हैं चीज़ों को लिखना, एक्सप्लेन करना। तो एज अ टीचर ये भी एक ऐसी सेटिंग है जो आपके लिए हेल्पफुल रहेगी। तो इसको हम कर देते हैं यहाँ से ओके, और इसके साथ ये वीडियो भी हमारा यहाँ पर एंड होता है। होपफुली ये वीडियो आपके लिए यूजफुल रहा होगा, स्पेशली फॉर द टीचर्स। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में।